असलाम अलेकूम मैं हूँ छेफसद और उमीद करते हैं कि आप बिलकुल ठीक ठाक होंगे और देख रहे हैं आप प्रुबिक टीवी पे हमारा यह जब दसा शो और जब दसा शो मैंने क्यूं कहा क्यूंकि आपका जो फीद बैक है उससे हमें अंताजा हो रहा है कि आपको शो रेस्पी कितनी पसंदा रही है कोशिश हमारी यही थी कि इस रमजान भी आप लोगों के लिए कुछ ऐसी जटपट असान सी रेस्पी लेके आएं ताके आप लोगों का टाइम भी सेव हो और आपके दस्तखान पर जो लोग बैठे हो उनको भी आपकी रेस्पी बहुत पस यूज चंपी चंपी यूज और आज हम बना रहे हैं काले चनव में की चनना नहिमें मुलिόग ऌले निहां है रेस्पी और मैं चलता हो काउंटर की चाहने मुलिय है अब हमने देख लिए है और बहुत ही सिंपल से इंग्रिडंस है अब हमने करना क्या है कि यहां पर जनाब पानी वाली चना चाट के लिए हमने यहां पर ले लिए हैं चने काले चने हम ले लेंगे ठीक है उसके साथ ही मैं यूज़ कर रहा हूँ इसमें उबले हुए आपने मेरे पास परीड़ा की परबाद बीक और बाद चाप मैंने कीये हुए टेमाटर है तकरीबें यह दो अदद आलू ली और दो अदद चोटे दरम्यानी साइस के प्याज अगर बड़ा साइस का प्याज है तो आप फिर इस में तकरीमन प्याज वह आप एक अदर यूज़ की ठीक है यह हमने तमाम चीजों को मिक्स किया उसके बाद अब यहां पर मैंने लिया हूँ है इमली का गूदा ठीक है इमली का गूदा लिया है हमने तक्रीमा चार खाने के चमच अब इस इमली के गूदे में हमने शामिल करना है पानी ठीक है और पानी शामिल करने से पहले इस मैं शामिल कर रहा हूँ, यहां पर मेरे पास मौजूद है चाट मसाला ठीक है जी, एक से लेड़ खाने का चमच चाट मसाला उसके साथ एक चाय की चमच खटाई पाउडर उसके साथ ही अब हम यूज़ करेंगे इसमें नमक नमक के साथ ही कुटी हुई लाल मेच और कुटी हुई लाल मेच तकरीबन एक चाय की चमच के करीब आप डालीएगा और उसके साथ ही फाइनली हम इसमें डालेंगे आदी चाय की चमच जीरा जीरा आदी चाय की जमर डालके बस अब आपने क्या करना है इसको आपने अच्छे से मिक्स करना है ठीक है पानी के साथ और पानी तकरीबन आप इसमें डाल देंगे दो कप के करीब ठीक है यह हमने दो कप के करीब इसमें पानी शामल कर दिया और अब यह पानी जो है हम डाल देंगे अपने चना चाड यह लेकिए अच्छे से मिक्स किया पानी वाली चना चाड हमारे पस तयार है बहुत मज़िदार और बहुत ही डिफरेंट फ्लेवर और मुझे उमीद है कि जब आप इसको ट्राइ करेंगे आपको बहुत पसंद आएगी और उसके बाद साथ आप जो है पापरी जो है इसको सर्फ कर सकते हैं ताके अगर जिसको पापरी चाहिए तो वह पापरी के साथ सर्फ आप खा सकते हैं और यह इसी तरह लाइक आप कहनें कि बगर पापरी के भी उतनी ही मज़ेदार आपको लगेगी जितनी पापरी के साथ लगेगी तो मुझे उ enjoy कीजिएगा, Rubik TV पर हमें अपना feedback जोर दीजिएगा, अपना बहुत खियाल रखेगा, इजाज़त दीजिएगा, Allah हाफिस